कैसी लगी दाल तरोई? है ना टेस्टी? तो चलिए बनाते हैं। कुकर में डालिए वन कप तूर दाल और वन फोर्थ कप चना दाल। दाल को कम से कम दो बार पानी से अच्छा धो लेंगे। धोने के बाद अभी इसमें पानी डालेंगे और पहले से ही कम डालेंगे क्योंकि तरोई बहुत पानी छोड़ती है, इसलिए मैं फोर कप्स के करीब पानी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा क्योंकि तरोई भी पानी छोड़ती है तो बैलेंस हो जाएगा। अभी ही इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब हल्दी, one tablespoon red chilli powder और डालेंगे सॉल्ट टू टेस्ट। और इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट। घोल दीजिए इसमें ताकि जो चम्मच में लगा हुआ जिंजर गार्लिक पेस्ट है ना इसमें घुल जाए। और इसमें डालेंगे वन के जी तरोई। प्रेशर कुक करने वाले हैं तो थोड़ा मोटा ही काटेंगे ना तो अच्छा रहेगा, थोड़े पीसेस फिर बाद में रहेंगे, नहीं तो पूरा घुल जाएगा। Three to four green chillies, two medium size के अनियंस लिए थे जिसकी बड़ी डाइसिंग की है, एंड टू बड़े साइज़ के टमाटोज़। है ना बहुत आसान दाल तरोई को बनाना। सारी चीज़ें ऐसे प्रेशर कुकर में डाल दीजिए। अब इसको प्रेशर कुक कर लेंगे, बाद में तड़का लगाएंगे। फोर विसल्स में ये अच्छे से कुक हो जाएगा। प्रेशर कुक होने दीजिए या फिर थ्री विसल्स आने दीजिए और फाइव मिनट्स के लिए सिम पे कुक कीजिए। दोनों तरीके सही है और कुक हो जाएगा अच्छे से। अभी देख लेते हैं दाल तरोई प्रेशर कुक कैसा हुआ है। वाह, अब इसको थोड़ा मथ लेंगे, बहुत नहीं मथना है कि उसके जो तरोई के पीसेस है ना एकदम बारीक हो जाए, वो पीसेस भी रहें और दाल को भी अच्छा मथ लेना है। मतलब जेंटली घुमाएंगे ना तो पीसेस भी बने रहेंगे और दाल भी स्मूथ हो जाएगी। इसमें टमाटर और प्याज डाला है, बहुत अच्छे से वो भी स्मूथ बन जाएगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और तरोई तो लाजवाब है ही। तड़के के लिए डालेंगे वन टेबलस्पून घी और घी का तड़का ही इसमें बहुत अच्छा लगता है। मेल्ट होने देंगे, गर्म होने देंगे घी को। वैसे तो आप इसमें ऑयल का भी तड़का लगा सकते हैं, लेकिन घी का तड़का बहुत ही अच्छा लगता है। घी अच्छा गर्म हो गया है तो इसमें डालेंगे थ्री टू फोर पिंच हींग और डालेंगे दो से तीन सूखी लाल मिर्चें जिनको छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। छोटे टुकड़ों में कट करो ना तो इसके बीज भी बाहर आ जाते हैं, वो भी मैंने डाल दिया है तो बहुत तीखा लगेगा और अच्छा लगेगा। मिर्ची के बीज हटा देंगे तो फिर क्या मज़ा, उसी से तो तीखापन आता है। और इसमें डाल देंगे आठ से दस लहसुन की कलियां, साबुत कलियां ही डाल दीजिए।
और इसको हिलाते चलाते हुए गोल्डन फ्राई करेंगे। बहुत तेज़ आंच पे मत फ्राई कीजिएगा, थोड़ी मीडियम हीट कर लेंगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा, ऐसे लहसुन जलेगा भी नहीं। तो अभी हिला चला लेंगे। मीडियम हीट पे इसको फ्राई करेंगे ना तो अच्छा गोल्डन फ्राई होता है, अंदर से कच्चा भी नहीं रहेगा। बढ़िया गोल्डन फ्राई करेंगे, देखो ऐसा। और ना मैं इसमें डालने वाली हूँ वड़ियाँ, दो वड़ी, दो मसाला वड़ी, उसको मैंने थोड़ा क्रश कर लिया है और इसमें डाल दिया है। अभी लास्ट में डालो ना तो अच्छा रहता है। ये वड़ी बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, मतलब फ्यू सेकेंड्स ही लगेंगे, ये रेडी हो जाएगी। ये उड़द दाल मसाला वड़ी है, इसको अक्सर मैं तड़के में या सब्जियों में यूज़ करती हूँ, बहुत अच्छी लगती है खाने में। स्पेशली जब मैं तरोई की सब्ज़ी बनाती हूँ उसमें डालती हूँ, और दाल तरोई बनाती हूँ तो तड़के में डाल लेती हूँ, तो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा सौंधापन, इसकी खुशबू, इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है। या फिर आपके पास प्लेन उड़द दाल वड़ी है ना, उसका भी तड़का लगा सकते हैं, स्वाद वैसा ही अच्छा आएगा, बहुत बढ़िया आएगा। तो अभी लीजिए तड़का रेडी हो गया, लहसुन बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। अब लगाएंगे तड़का। देखिए कुकर का जस्ट लिड लगा दीजिए ऐसे और तड़के को अंदर ही रहने दीजिए एक से दो मिनट तक। तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा वड़ियों का, लहसुन का और भुनी हुई मिर्च का, हींग का, सबका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाएगा इस दाल में। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अपनी दाल तरोई रेडी हो गई है। तरोई वाली दाल, दाल तरोई, टमाटर वगैरह भी डाला है ना तो बहुत अच्छा स्वाद आएगा। सब्जी भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, dal kam sabji बोल लीजिए या सब्जी कम दाल। अब इसको धनिए के पत्तों से गार्निश कर लीजिए और खाइए स्टीम्ड राइस के साथ, फुलके के साथ, पराठों के साथ। इस गर्मी के मौसम में ऐसी तरोई वाली दाल बना के आप तंदूरी रोटी के साथ खाइए, बहुत मज़ा आएगा। बहुत हेल्दी भी है और टेस्टी भी है और कितनी आसानी से बन गया। जब आपका मन ना करे ना सब्जी बनाने का तो ऐसे ही dal kam sabji बना लीजिए। हेल्दी है, टेस्टी है, सब मज़े करेंगे, बहुत मज़ा आएगा खाने का। वीकेंड में बाहर गए थे तो बहुत थक गए थे आने के बाद, तो कुछ मन ही नहीं कर रहा था करने का और ना ही खाने का, क्योंकि हेवी खाना खाया ही था। तो मुझे लाइट खाना बनाना था, तो मैंने दाल तरोई बना ली, सब्जी कम दाल, और स्टीम्ड राइस बना लिया और उसके साथ ही खाए। सबको बहुत अच्छा लगा और स्वाद भी बहुत अच्छा आया, बहुत ही रियली बहुत ही मज़ा आया। आराम से सब कुछ हो गया, जल्दी बन गया और खाने का भी मज़ा आ गया। तो आप भी ट्राई कीजिएगा ये दाल तरोई, बहुत इजी रेसिपी है और बहुत हेल्दी भी है, बहुत टेस्टी भी है।
लंच हो या डिनर, दोनों टाइम पे ये बना सकते हैं। स्टीम्ड राइस के साथ दाल तरोई टेस्टी लगता है। साथ में प्याज का सलाद रख लीजिए, हरी मिर्च रख लीजिए और पापड़ रख लीजिए, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी। आप रियली इस दाल तरोई को एंजॉय करेंगे।